कहानी की शुरुआत में ही हम देखते हैं इकबाल हारून नाम के एक आदमी को, जो कि द ग्रेट इंडियन सर्कस के ओनर थे और वो शिकागो में अपने इस सर्कस कंपनी को चलाते थे। लेकिन 1990 में इकबाल ने वेस्टर्न बैंक ऑफ शिकागो से बहुत सारे लोन लिए थे और उस लोन को सही वक्त पर ना लौटाने की वजह से बैंक से इकबाल के सर्कस को बंद कर दिया जाता है और इकबाल इस सदमे को बर्दाश्त नहीं कर पाते, इसीलिए बैंक के चेयरमैन और अपने बेटे साहिर के सामने ही इकबाल सुसाइड कर लेते हैं और अपने पिता के मौत को साहिर बर्दाश्त नहीं कर पाता। इसके बाद तेईस साल बीत जाते हैं और हम देखते हैं कि Sahir western bank of Chicago के ही अलग-अलग ब्रांचेस में पैसों की चोरियां करता है और उसे कोई भी पुलिस पकड़ नहीं पा रही थी। इसके बाद ही एसीपी जय दीक्षित और सब इंस्पेक्टर अली को मुंबई से स्पेशली इस केस के लिए बुलाया जाता है और पूरे केस को स्टडी करने के बाद जय इस बैंक रॉबर को पकड़ने की तैयारियां शुरू करते हैं। दूसरी तरफ हम साहिर को देखते हैं जो कि द ग्रेट इंडियन सर्कस को फिर से ओपन करना चाहता था और उसके सर्कस के ही अलग-अलग परफॉर्मेंस के लिए ऑडिशंस होते हैं और आलिया हुसैन नाम की एक लड़की भी ऑडिशन के लिए आती है और उसके डांस को देखकर साहिर बहुत इम्प्रेस होता है और आलिया को अपने सर्कस में परफॉर्म करने के लिए साहिर सिलेक्ट करता है। इसके बाद ही साहिर को पता चलता है कि मुंबई से एसीपी जय दीक्षित इस बैंक रॉबर को पकड़ने के लिए आए हैं और वो काफ़ी कॉन्फिडेंट है। इसके बाद साहिर जय से आकर मिलता है और वो कहता है कि वो इस बैंक रॉबर को पकड़ने में जय की मदद कर सकता है और वो जय को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी देता है। दरअसल इसी मौके का फ़ायदा उठाकर साहिर अगले बैंक के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता लगाता है और आखिरकार सही दिन देखकर साहिर उसे बैंक में चोरी करता है और वो जब भाग रहा था तब जय और अली भी साहिर का पीछा करते हैं और इस बार साहिर इतनी आसानी से भाग नहीं पाता और जय साहिर को गोली मारता है। जो भी हो, साहिर फिलहाल जय के हाथों से बच जाता है और इसके बाद Sahir the great Indian circus के ग्रैंड प्रीमियर पे परफॉर्म करता है और आलिया भी उसके साथ परफॉर्म करती है। और परफॉर्मेंस खत्म होने के बाद वहाँ पर जय और अली पहुँचते हैं और वो लोग साहिर को इंटरोगेट करते हैं, लेकिन वो लोग किसी भी तरीके से ये साबित नहीं कर पाते कि साहिर ही वो बैंक रॉबर है। और आखिरकार जय कहता है कि उसने उस बैंक रॉबर के कंधे पर गोली चलाई थी और साहिर अगर वो बैंक रॉबर होगा तो उसके कंधे पर भी वही गोली होगी, लेकिन देखा जाता है कि साहिर के कंधे पर किसी भी चोट का निशान नहीं है, जो देखकर जय और अली दोनों ही हैरान रह जाते हैं क्योंकि जय को पूरा यकीन था कि साहिर ही वो चोर है और उसके कंधे पर निशान जरूर होगा। और जय को मजबूरन साहिर को छोड़ना ही पड़ता है और इसके बाद एक बड़ी सच्चाई सामने आती है। असल में साहिर का एक जुड़वा भाई था समर, और वो दोनों हूबहू एक जैसे ही दिखते हैं। और अब तक जितने भी सारे बैंक में चोरियां हुई थी वो साहिर और समर दोनों ने मिलकर ही किया था। और जय ने जो गोली चलाई थी वो गोली साहिर को नहीं बल्कि समर को लगी थी। और सर्कस में जो परफॉर्मेंस होती है वो भी साहिर और समर मिलकर ही करते हैं। और साहिर और समर अपने पिता के मौत का बदला लेना चाहते थे और उनके पिता हमेशा उन दोनों भाइयों को एक साथ मिलकर रहने के लिए कहते थे और कहते थे कि वो दोनों कभी भी एक दूसरे का साथ ना छोड़े। और वो समर को हमेशा छुपा कर रखते थे और अपने सर्कस में इन दोनों भाइयों की मदद से अलग-अलग ट्रिक दिखाया करते थे और वो हमेशा कहते थे कि समर उनकी छुपाई हुई शक्ति है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इतने बड़े फेलियर की वजह से जय को इस केस से निकाल दिया जाता है, लेकिन अली और जय दोनों ये तय करते हैं कि वो लोग इस केस पर काम करेंगे और इसकी सच्चाई तक जाएंगे। और फिर देखा जाता है कि जय भेस बदल कर समर के सर्कस के सेट पर आता है और छानबीन करने के बाद जय के सामने भी साहिर और समर की सच्चाई आती है और जय को समझ में आता है कि कैसे ये दोनों भाई मिलकर ही बैंक में चोरियां करते थे। दूसरी तरफ हम समर को देखते हैं जो कि हमेशा साहिर की बातें सुना करता था और उनके सर्कस में ये दोनों भाई एक जैसे ही दिखने के वजह से एक ट्रिक करते थे और एक बहुत ही बड़ा परफॉर्मेंस दिखाते थे। और इसी परफॉर्मेंस के दौरान समर आलिया से मिलता था और धीरे-धीरे वो आलिया से प्यार करने लगता है। और साहिर समर को ज़्यादा बाहर जाने नहीं देता था, सिर्फ संडे को ही समर बाहर घूमने जाता था। और इसी एक मौके का फ़ायदा उठाकर जय भेस बदल कर समर से मिलता है और धीरे-धीरे जय समर से दोस्ती करता है और समर का इस्तेमाल करके वो साहिर को पकड़ना चाहता था। और धीरे-धीरे जय समर के दिमाग में साहिर के लिए शक पैदा करने की कोशिश करता है। तो दूसरी तरफ देखा जाता है एक दिन समर जिद करता है कि वो साहिर की जगह और साहिर समर की जगह परफॉर्म करेंगे और समर की बहुत जिद करने की वजह से साहिर को मानना पड़ता है। और इसके बाद देखा जाता है कि आलिया समर को एक दिन डेट पर जाने के लिए कहती है और समर मान जाता है। और जिस दिन समर आलिया के साथ डेट पर जाना चाहता था उस दिन साहिर उसे मना कर देता है और उन दोनों भाइयों में झगड़ा होता है। और समर साहिर की बातें ना सुनते हुए आलिया से मिलने के लिए आता है और आलिया और समर एक साथ अच्छा वक्त बिताते हैं। इसके बाद ही देखा जाता है कि समर जय से मिलने के लिए जाता है और जय समर के साथ साहिर तक पहुंचना चाहता था, लेकिन इसके बाद ही देखा जाता है कि दरअसल समर के भेस में वहाँ पर साहिर आया हुआ था और उसे पहले से ही शक हुआ था कि शायद समर किसी मुसीबत में है और साहिर जय पर बहुत गुस्सा होता है और वो जय को मारने के लिए एक जगह पर बांध कर चला जाता है। लेकिन सही वक्त पर अली आ जाता है और वो जय की जान बचा लेता है। और इसके बाद सहिर और समर एक साथ मिलकर आखिरी बैंक में चोरी करने का फैसला करते हैं। लेकिन ये अब इतना आसान नहीं होने वाला था। लेकिन आखिरकार वो दोनों भाई मिलकर आखिरी बैंक की चोरी भी कर लेते हैं। लेकिन इसके बाद ही पुलिस उन लोगों का पीछा करने लगती है और सहीर और समर किसी तरीके से बचकर भागकर एक डैम के पास पहुंचते हैं और वहीं पर ही जय और अली आलिया को लेकर वहां पर पहुंचते हैं और ये पता चलता है कि जय ने आलिया को सब कुछ बता दिया था और आलिया समर को ये सब कुछ बंद करने के लिए रिक्वेस्ट करती है और आलिया की बात सुनकर समर भाग नहीं पाता और समर के लिए साहिर भी वहाँ पर ही फंस जाता है और जय और बाकी सब पुलिस उन लोगों को घेर लेते हैं और सहीर जय से बात करता है और उसे अपने खिलाफ सारे सबूत देता है। लेकिन सहीर जय से रिक्वेस्ट करता है कि वो समर को जाने दे और उन लोगों ने जो कुछ भी किया था उसकी सज़ा सहीर अकेले ही भुगतेगा और जय सहीर की बात मानने के लिए तैयार हो जाता है। और इसके बाद देखा जाता है कि सहीर अचानक डैम से छलांग लगा देता है, लेकिन समर उसके हाथ पकड़ लेता है, जो देखकर सहीर बहुत हैरान होता है और सहीर समर को समझाने की कोशिश करता है कि उसके मरने के बाद समर आज़ाद हो जाएगा और वो आलिया के साथ एक नई ज़िंदगी की शुरुआत कर सकता है। लेकिन समर सहीर के हाथ छोड़ने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उन लोगों के पिता ने हमेशा उन दोनों को एक साथ रहने के लिए ही कहा था। और आखिर में देखा जाता है कि सहीर और समर एक साथ डैम से छलांग लगाते हैं और ये दिखाया जाता है कि शायद उन लोगों की मौत हो चुकी है। और इस चीज़ को देखकर जय, अली और आलिया तीनों ही बहुत हैरान होते हैं। और इसके बाद देखा जाता है कि ये केस यहीं पर ही क्लोज हो जाती है और इस रॉबरी के वजह से वेस्टर्न बैंक ऑफ शिकागो बंद हो जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Alia the great Indian circus को संभालती है और आखिर में हम देखते हैं सहीर और समर एक साथ एक जगह पर परफॉर्म कर रहे थे, जिससे कि ये समझ में आता है कि शायद किसी तरीके से ये दोनों भाई बच गए थे। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही ख़त्म हो जाती है।